नमस्कार, बिहार तक में आपका स्वागत है और मैं हूं सुजीत। देखिए, आज चुनाव प्रचार का, यानी कि जो चार विधानसभा के उपचुनाव हो रहे हैं बिहार में, उसके चुनाव प्रचार का आज आखिरी दिन रहा और सभी दिग्गजों ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी, क्योंकि ये मुकाबला कोई सामान्य उपचुनाव नहीं है। ये बिहार विधानसभा का जो 2025 में चुनाव होने वाला है, फाइनल चुनाव, उसका ये सेमीफाइनल है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि इसमें परीक्षा तो खैर सभी गठबंधन और पार्टियों की परीक्षा लेगी जनता, पुरजोर परीक्षा लेगी, लेकिन असल में परीक्षा है प्रशांत किशोर का, जिनकी पार्टी जनसुराज इस चुनाव में हिस्सा ले रही है। आमतौर पर कोई भी नई पार्टी उपचुनाव में अपना दाव नहीं लगाती है, पहला दाव उपचुनाव में नहीं लगाती है, लेकिन प्रशांत किशोर ने ये दाव खेला है और खेला है तो समझिए कि बड़ी चुनौती है उनके लिए, क्योंकि इसमें, इस चुनाव में लोगों को पता चल जाएगा कि उनकी पार्टी कितने पानी में है। इसलिए मैंने कहा कि सब लोग फाइनल का इंतजार करते हैं कि एक बार फाइनल में ही एंट्री करेंगे, लेकिन प्रशांत किशोर ने सेमीफाइनल में ही अपने खिलाड़ियों को उतार दिया है। तो चार जो विधानसभा के उपचुनाव हो रहे हैं उसमें इसके बाद चुनौती जो है वो महागठबंधन के लिए भी बहुत बड़ी है, क्योंकि चार में से तीन विधानसभा क्षेत्रों में उनका कब्जा रहा है, तो इस तीन विधानसभा क्षेत्र को उनको बचाना है, तो उनके लिए भी बड़ी चुनौती है। चूँकि सरकार में है एनडीए, और एनडीए का जो बदलाव हुआ है, मतलब एनडीए की जो सरकार आई है इसी साल जनवरी में फिर से बिहार में, तो उनकी भी परीक्षा है कि भाई उनके पास तो हालांकि बचाने के लिए एक ही सीट है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा सीट आए तभी ये आकलन हो सकेगा कि एनडीए का प्रदर्शन 2025 के विधानसभा चुनाव में कैसा रहेगा। देखिए, बार बार Nitish Kumar कह रहे हैं कि उनसे गलती हुई है, दो दो बार गलती उन्होंने की है, वो वो महागठबंधन के साथ चले गए, लेकिन ये चुनाव भी काफ़ी मायने रखता है कि जनता ने उनकी इस गलती को किस रूप में लिया है। अब देखिए, उनको तो एक ही सीट बचाना है, इमामगंज, वो भी हम पार्टी के उम्मीदवार हैं दीपा मांझी, जो कि जीतन राम मांझी की बहू हैं। लेकिन मुकाबला अगर देखा जाए तो एनडीए ने ज़बरदस्त हर जगह पे फाइट दे रही है वो, और आमने सामने की लड़ाई है। प्रशांत किशोर ज़रूर कहीं कहीं पर तिकोनीय मुकाबला करने में कामयाब रहे हैं, हालांकि उनकी पार्टी अभी नई है पर और पहला चुनाव लड़ रही है, तो निश्चित तौर पर उनके लिए काफ़ी बड़ी ये चुनौती है। लेकिन Nitish Kumar के लिए भी कम बड़ी चुनौती नहीं है। और तेजस्वी यादव के लिए सबसे बड़ी चुनौती ये है तेजस्वी यादव के लिए कि वो अगर मुख्यमंत्री बिहार का बनना चाहते हैं तो तीन सीट तो कम से कम इसमें जीतेंगे ही, और अगर चौथा भी जीत लिए तो मान लिया जाएगा कि चलिए उनका दाव काफ़ी बड़ा है 2025 के विधानसभा चुनाव में। तो निश्चित तौर पर सभी क्षत्रपों के लिए ये जो चार विधानसभा के उपचुनाव हो रहे हैं वो एक कड़ी अग्नि परीक्षा है और इसी से उनका भाव बढ़ेगा या घटेगा, वैल्यूएशन जिसको कहते हैं, वो ये चुनाव तय कर देंगे। देखिए, कहने के लिए तो चार ही विधानसभा हैं, लेकिन इसमें बहुत सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, जैसे कि परिवारवाद को लेकर जिस प्रकार से पार्टियां एक दूसरे पर कीचड़ उछालती हैं, लेकिन यहाँ देखेंगे इस उपचुनाव में तो वो भी सबको खुलकर सामने आ गया कि कोई पार्टी इसमें पीछे नहीं है। सभी पार्टियां केवल आरोप लगाती हैं, लेकिन जब अपने पर आता है तो परिवारवाद करने में पीछे नहीं हटती हैं। तो एक्सपोज हो गई सभी पार्टियां इसमें। आप एक दूसरे को कह नहीं सकते, आरोप नहीं लगा सकते, क्योंकि सभी पार्टियों ने इसका लुत्फ उठाया है। अब आप देखिए, ये चारों सीट खाली हुए थे क्योंकि ये चारों विधायक जो हैं वो सांसद बन गए, और सांसद जब बने तो उन्हीं के परिवार के लोगों को ही टिकट दिया गया। जैसे रामगढ़ के में सुधाकर सिंह ने अपने भाई को उतार दिया, अजीत सिंह को आरजेडी से। उसी प्रकार सुरेंद्र यादव ने अपने बेटे को बेलागंज से उतार दिया।
इमामगंज से जीतन राम मांझी ने अपनी बहू को उतार दिया। एक ही माले माले के जो सांसद बने सुदामा प्रसाद, उन्होंने अपने परिवार को नहीं उतारा किसी को, और एक अलग से मतलब पार्टी के कैडर से एक उम्मीदवार बनाया है। लेकिन तरारी में भी बीजेपी ने सुनील सिंह, सुनील पांडे के बेटे को ही टिकट दिया है। तो सभी पार्टियों ने इसमें परिवारवाद का खुलकर प्रदर्शन किया है, तो कोई इसमें किसी को आ, मतलब दूस नहीं सकता है, आ, क्योंकि सबने इसका आनंद लिया है। तो कहने का मतलब यह है कि चुनाव प्रचार तो आज समाप्त हो गया। अब तेरह तारीख को मतदाता किसको जिताते हैं ये बड़ा देखना बड़ा दिलचस्प होगा। हालांकि इसके लिए हमें इंतज़ार करना पड़ेगा तेईस नवंबर तक का, लेकिन ये चुनाव रहा बड़ा दिलचस्प। और अंत में तो देखिए कि लालू प्रसाद यादव भी बीमार रहते हुए, हालांकि बीमार नहीं कहेंगे, लेकिन इस, इस उम्र में भी वो भी अपने आप को रोक नहीं पाए। तो इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पार्टियों के लिए ये चुनाव कितने महत्वपूर्ण है। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।